हालो एवरीवन, वेलकम टु कुशी का एजुकेशन, मैं हूँ आपकी एजुकेटर पूर्णिमा, इस वीडियो में हम देखेंगे जो सीटेट का पेपर 1 होता है, पी आर्डी के लिए, ठीक है, उसमें आपका एन्वार्मेंटल स्टडीज का एक स्टेक्शन है, जो की 30 मार्क का आता है, इन 30 मार्क में से 15 मार्क की आपकी पैडा गोजी पूछी जाती है, एन्वार्मेंट से रिलेटेड ही, तो जो 15 कोश्चन आपके वैसे बुक में से पूछी जाते हैं, वो हम आपको बताएंगे कौन सी बुक पढ़नी है, पेज नंबर भी बताएंगे कि इस यह सीर पेपर है, सेप्टेंबर 2016 में, लास्ट टाइम जो पेपर हुआ था, आप लोगों का सीटेट का, वो वाला यह पेपर है, ठीक है, तो देखो इन्होंने जो कोश्चन पूछा हुए, 69 जो वैक्ति जंगल में कम से कम 25 वर्स से रह रहे हैं, उनका उस जंगल भूमी और उसमें पैदा होने वाली वस्तु पर अधिकार है, यह जनादेश किस के द्वारा दिया गया है, ठीक है, अगें, इंग्लिश में एक बर, people who have been living in the forest for at least 25 years have a right to the forest land and what is grown on it, this is mandated by, यहां पर आपका अंसर से जादा इंपोर्टेंट है कि यह कहां से पूछा है, यह आपकी 5th class की environmental study की book है, ठीक है, ठीक है उसका page number 86 है, NCRT की बात कर रही हुए, NCRT 5th class की, ठीक है, उसका chapter 20th page number 86 पर आपका अंसर दे रखा है, बिल्कुल यही लाइन है, यह लाइन दियो ही है उसमें और यह अंसर दिया हुआ है, ठीक है बुक का जो chapter है उसको पढ़ोगे तो आप आपको यह मिलेगा, the right to forest act 2007, यह इसका अंसर है, ठीक है न, then which of the following is a set of disease spread by mosquito, वैसे तो अगर आपने वो chapter नहीं भी पढ़ा है, तो भी आप इस question को कर सकते हो, ठीक है, क्योंकि देखो HIV AIDS जो है, वो mosquito से नहीं होता, यह भी option में नहीं आएगा, ठीक है, यह भी नहीं आएगा तो आपका अंसर हैगा, डेंगू, मलेरिया और चिकुन गनिया, ठीक है, यह तीनों आपको बतानी है, यह जो question में उठाया है, again वही आपकी NCRT, 5th class की environmental studies की जो book है, उसमें जो chapter 8 है, ठीक है, treat for mosquito, ठीक है न, तो chapter का नाम है, chapter 8, आप वहाँ से देख सकते हैं, then, picture plant, ठीक है is not found in India, घट परणी पोधा, भारत में नहीं पहाय जाता, इसमें से यह बताना है कि सही चीज क्या है, इसमें, cleverly traps, eat frogs, insects and mice, यहाँ पर हम question solve करने की बजाया, आपको यह बताना चाहते हैं, कि आपका paper कहां से आता है, और आपको कौन सा source पढ़ना है, ठीक है न, साथ के साथ solve कर रहे हैं, वो अलग बात है, तो, पीचर प्लांट वाला जो इसका answer है, cleverly trap and eat frogs, insects and mice, जो पीचर प्लांट होता है, वो कीडे मकोडों को अपने अंदर फसा कर खा जाता है, ठीक है न, तो यह आपका second, यह वाला answer है, यह भी आपका, जो fifth class की NCRT है, almost जितने भी question इस paper में पूछे हुए हैं, पैड़ागोजी के अलावा, पैड़ागोजी वाले भी इसी पर based हैं, एक बार आप इस book को पढ़ लोगे, तो मैं इसलिए page number बता रही हूँ, ताकि आप एक बार जा कर देख सके वहां से, क्योंकि मैं आपको बार बार बोलती हूँ कि NCRT पढ़ो, सर्स वैसे ही बोल रहे हैं, तो आपको एक बार सोर्स बता देंगे, तो आप पढ़ पाओगे, तो अभी चलते हैं, आपका पता लगया इसका, पीचर प्लांट का, घट परनी पोधे का, मैंडक, कीडे, मकोडे और चूहों को चालाकी से फसा कर खा जाता है, ठीक है, कौन प्लांट, दें, हम आते हैं, 66th question पे, ये question, which of the following are the neighboring state of Jammu and Kashmir, ये भी आप अपने आप दे सकते हो answer, लेकिन ये भी आपकी उसी बुक से question पूछा हुआ है, अंसर है, कौन-कौन से है neighboring state इसके, पडोसी, राज्ये कौन से है, Jammu and Kashmir के, हिमाचल प्रदेश और पंजाब, ओ ये भी आपका कहां से पूछा हुआ है, ये chapter 13 से पूछा हुआ है, again NCRT 5th class environmental studies, ठीक है ना, तो क्योंकि हम PRT का discuss कर रहे हैं, तो level 1 से लेके 5 तक कि आप अगर math की, क्योंकि math के भी 30 ही question आते हैं, environmental study के भी 30 ही question आते हैं, तो अगर आप 1 से लेके 5th class तक का NCRT पढ़ लेते हो आपको उसके अलावा कुछ करने की जरूत नहीं है, इन 60 marks के लिए, अगर आप एक बर कर लेते हो, line to line जो box बने हुए हैं, वो कर लेते हो, तो आपके पके 30 marks को ही नहीं रोक सकता, ठीक है, पका आएंगे ही आएंगे, इसलिए मैं page number के साथ बता रही हूँ, आपको देखो 67 chapter 3 में जाना, इसको पूरा पढ़ोगे तब इसके answer मीलेंगे, इन्होंने पूछा हुए है, कि match each of the location with the correct description of a common house built in that area, ठीक है, ये नाम दे रखे हैं और ये type of houses दे रखे हैं, कि जैसे bamboo से जो house बनते हैं, bamboo के pillar बनाकर houses बनते हैं, तो वो कहां पर बनते हैं, तो आपको match करना ये बनते हैं, आसाम में, ठीक है, then, मनाली में कैसे बनते हैं, houses जो stone और wood से बनते हैं, ठीक है, और उनकी जो roof होती है, वो भी कैसे होती है, तिर्ची होती है, धलान बनी होती है, धलान बनी होती है, ये लद्दाक वाले, जो होते है, floor, wooden, जो wooden की होती है, च्छत होती है, house made जो फर्श होता है वो आपका वुडन का होता है और सीलिंग होती है वो भी वुडन की होती है ठीक है ना तो यह आपका 67th question है यह आपका chapter 13 में से दिया हुआ है अगें 5th class की NCRT ठीक है ना नेक्स चलते हैं हम यह हमारा हो गया था forest right act वाला यह देखिए आपका the different pattern on the skin of animal are यह कह रहा है कि जो जैसे की शेर पे वो pattern बने होते हैं लंबी-लंबी मतलब ऐसे धारियां सी होती है जेब्रा पे धारियां सी होती है तो वो किस वज़े से होते हैं due to hair on their skin ठीक है उस वज़े से होती है तो देखिए आपका यह भी NCRT से ही पूछा हुआ है next हमने पीछे वाला discuss कर लिया अभी यह वाला देखिए which of the following set of a table rich in iron again यह आपका food वाला digestion वाला चेप्टर है उसी NCRT में यह वहां से पूछा हुआ है आपका then यह वाला question बिल्कुल exact line उठा रखी है almost in every part of our country chilies are added while cooking food chilies are brought to our country by trader who came from वो कह रहा है कि जो मिर्ची है ठीक है ना वो कहां से आया है हमारे देश में page number 49 पे chapter लिखना में भूल गई फिफ्ट क्लास की NCRT है environmental studies की उसके page number 49 पे बिल्कुल यह line दी वे इसके साथ ठीक है आपका South America से introduce हुआ है यह दिक्षिन अमेरिका से हमारे पास चिली आया है then next again आपका यह पूरा का पूरा इन्होंने 5th chapter और 20th chapter जो है वो plants के बारे में है ठीक है तो वहां से आप इस question को cover कर सकते हो seven एक भी question आपका बाहर से इन्होंने नहीं पूछा हुआ सभी question उसी NCRT से आय हुए है मैं यह नहीं कहारी कि आप उसी NCRT को पढ़के जाओ उसको definitely पढ़के जाओ प्लस में जो fourth class की NCRT है बिल्कुल एक दिन में complete हो सकती है ठीक है बिल्कुल छोटी सी NCRT है लुक्स लाइक बियर बट इस नूट यह बियर के दिखता है लेकिन है नहीं इट स्पेंट ओर्मॉस्ट सेविंटीन ओर्स ए डे स्लिपिंग वाइल हैंगिंग अपसाइड डाउन उल्टा लटक के सोता रहता है यह ठीक है इट इट इस अलीव ऑफ द सेम ट्री ओन विच इतलिव फॉर अबाउट फोटी इयर्स तो इसका नाम कहा है स्लोट चेप्टर वन है चेप्टर वन में से आपके तीन चार कोशिंग उन पूछे हुए हैं चेप्टर वन पर ही बेस्ट है बिल्कुल डिरेक्ट आपके वहां से पूछे हुए हैं तो इसका फिट एप्टर से ही दिया हुआ है ठीक है चप्टर वन के लास्ट वाले पेज पे दिया हुआ है यह आपका काइट एगल एंड वल्चर अभी जब हम इस लेक्चर को एंड करेंगे कि सोर्स बता रही हूं क्योंकि मैं आपको तो मैं आपको उस बुक का दिखाऊंगी कि वह बुक कौन सी है NCRT है आपको मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूगी कि आपको वहां से डाउनलोड करनी है अधरवाइस आप सबको पता ही होगा कि सभी NCRT हम डाउनलोड कर सकते हैं NCRT की साइट से जाकर तीक है या फिर आप अपनी हार्ड को भी खरीच सकते हैं next question है आपका read the given description of farming and identify its type तीक है after cutting the one crop वह कह रहे है कि एक बर जब हमें एक फसल काट देते हैं ठीक है कुछ दिनों के बाद उसको जो भूमी है उसको छोड़ देते हैं ठीक है वहां पर कुछ नहीं होगाते the bamboo or weeds which grow on that land are not pulled out जो bamboo वेगेरा वहां पर उख जाते हैं अपने आप तो उनको मतलब बाहर नहीं निकारा जाता ठीक है फिर थोड़े time बात क्या करते हैं वो उख कर बड़े होते हैं तो उनको काट के और उनको वहीं पर जला दिया जाता है इससे जो आपकी ashes बनती है ठीक है तो ऐसा कौन सी क्रिशी में होता है ठीक है उस क्रिशी का नाम बताना है यह जूम फार्मिंग में होता है आपका chapter 20 page number 190 पे यह आपका दिया हुआ है इस question का answer ठीक है ना बिलकुल direct के directing लोगोंने question पूछे हुए है then यह देखे when a snake charmer play on his वो कह रहा है कि जब सपेरा ना बीन बजाता है तो सापना इदर उदर गूंता है तो वो ऐसे क्यों करता है क्यों respond करता है इस तरीके से तो answer है by responding to the vibration produced by the instrument यह भी आपका chapter first और chapter second दोनों को मिला के आप इसको answer कर पाओगे ठीक है तो इसमें around जितने भी 15 question है ना बच्चो आपके जो आपके pedagogy से related नहीं है ठीक पर 2016 का paper है आपका 80th question हम देखते हैं the gastric juice in the stomach of a human being यह इस cancer आपको page number 31 पे दिया हुआ है वही digestive वाला acidic इसका answer है ठीक है adds in the digestion of a food यहाँ पर actually मेरा main motive यह नहीं है कि मैं आपको पूरा paper करवा हूँ यहाँ पर मेरा motive है कि आप NCRT पढ़ो मैं यहाँ पर एक तरह से कह सकते हूँ कि मैं proof दे रही हूँ कि question आपके NCRT में से ही आएंगे आपका seated अगर आप NCRT पढ़ोगे तो कोई नहीं रोक सकता कि आपका seated qualify ना हो पका पका आपका qualify होगा जिस तरीके से हम pedagogy की question solve करते हैं बाकी question भी आप अपनी common sense के साथ solve कर सकते हैं तो यह तो मैंने आपको sources बता दी हैं कि किस type के question इननों पूछे में जैसे उसी chapter में यह दिया हुआ है कि इंडिया में कौन से type के सा आप पाए जाते हैं ठीक है ना बहुत सारी चीज़े हैं जब आप पढ़ोगे हो सकता है next time यह चीज़े ना पूछके वो चीज़े पूछ ले तो आपको वह वाली NCRT cover करनी है अभी कुछ दिन में live आएंगे तो मैं आप लोग उसे पूछूंगे कि आपने कितना पढ़ा आप लिस्ट वो 5th class की NCRT अब तब तक खतम जिन लोगों का आप लिस्ट डिट रिप्लेस बी का एक्जाम नहीं है तो वो उस चीज़ को खतम कर सकते हैं ठीक है ना जिनका डिट रिप्लेस बी का एक्जाम है वो तो भी उसी एक्जाम के लिए फोकस करें अभी हमारे पास सीटेट के लिए बहुत टाइम है क्योंकि दिसंबर में एक्जाम होने वाला है तो इसी तरीके से हम पैटरन अनलाइज करेंगे वो चीज़े वो रिसोर्स पढ़ेंगे आपके तीक है ना काफी टाइम लगा मुझे एक बार मैंने इसको एनलाइज करने में तो अभी जो आ या फिर इनकरेक्ट है या फिर क्या प्रोब्लम है इस कुश्चन में इस जो यह स्टेटमेंट है डेफिनिटलि इस स्टेटमेंट में प्रोब्लम है क्योंकि जरूरी नहीं है कि उस फैमिली में मदर होगी फादर होगी सिरफ दो ही बच्चे होंगी दो से जादा बच्चे भी हो सकते हैं, दादा दाधी भी हो सकते हैं, ठीक है ना, तो यहाँ पर यह जो statement है, आपकी incorrect है, आप इसके question देखोगे, तो आपको लगेगा कि जो seated level 1 है, वो आप definitely qualify कर पाओगे, देखो ना, अगर आप NCRT पढ़ लेते हो, फर्स से लेके फिफ्ट क्लास तक की, ठीक है, maths की, and EVS की, ठीक है, 60 marks आपके कहीं नहीं गए, एक भी question गलत होगा ही नहीं आपका, ठीक है, और previous year जो paper है, आपके वो करके जाते हो, जादा practice set क्या करने है, practice set आप previous year ही कर लो, उनको ही कर लो, तो वहाँ से 60 marks आजते हैं, तो आपको 30 marks और कवर करने रह गए, ठीक है, ठीक ह से 60 marks भी अराम से आजाएंगे, कोई problem ही नहीं है, तो seated level 1 को इतनी जादा मेहनत की जरूत नहीं है, बस एक बार आप यह जो NCRT है, यह कर लीजिए, अगर problem आ रही है कोई, तो फिर हम cover कराने की, देखेंगे, क्योंकि अब तो एक्जाम थोड़ा दूर चला गया है, तो हम preparation कर सकते हैं, ठीके guys, यह मैंने analyze कर दिया था, मुझे लग रहा था कि आपका October में exam हो सकता है, बट अब यह जो December में हो गया है, तो अब हम धीरे धीरे preparation कर सकते हैं, बाकी अभी जो level 2 है, ठीके paper 2 है, उसका paper analyze करना है, देखना है, वो कहां से question पूछ रहे हैं, वैसे तो मु किताबे नहीं खरीदनी है, घर पे धेर नहीं लगाना है किताबों का, जो authentic book है, वो पढ़नी है, एक दूसरी बात और में बताना चाहूंगी, एक बार आपना सीटेट की साइट पे जाना, वहां पर ध्यान से देखना, बिलकुल bold letter में उन्होंने लिखा हुआ है, कि NCRT की जो books हैं, वही books पढ़ें, यानि कि उन्हीं पर बेस्ट जो syllabus है, वो आपका आने वाला है, वही आपको पढ़नी है, तो फिर वो जब वहां पर साफ-साफ पोल रहे हैं, तो आप definitely वही books पढ़ें, क्यों आप इस चीज के लिए भाग रहे हो कि कोई अरिहंत लेना है, किरन ठीक है, टाइम बचता है, प्रेक्टिस करनी है, क्योंकि पैड़ागोजी आपकी हर उसमें आती है, वो अच्छी बात है इतना प्रेक्टिस करो लेकिन पहले आप अथेंटिक सोर्स से पढ़ो, अपना सेलेक्शन पक्का करो, ओकी, I hope आप लोगों को अच्छा लगा होगा जो आपके अभी पैड़ागोजी वाला पोर्शन रहे गया है, अन्वारमेंट में, उसमें उसको हम नेक्स्ट पार्ट में करेंगे, किस तरीके से हमें पैड़ागोजी करनी है, अन्वारमेंट की, वो भी हम देखेंगे, ठीक है, आपको बताना की वीडियो कैसी लगी, ओ झाल